नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ हिंदी का तीस most important objective question answer Bihar board exam 2024 के लिए। पहला क्वेश्चन है, बाल कृष्ण भट्ट की रचना बातचीत क्या है? राइट आंसर है ललित निबंध। दूसरा क्वेश्चन है, प्रकृति वर्णन से संबंधित कविता है। इसका राइट आंसर बी है उषा। तीसरा क्वेश्चन, अर्धनारीश्वर का किस विधा से संबंध है? अर्धनारीश्वर का किस विधा से संबंध है? राइट आंसर ए निबंध। हार जीत के रचनाकार कौन है? इसका राइट आंसर है ए अशोक वाजपेयी। पांचवा क्वेश्चन, तिरिछ के रचनाकार कौन है? इसका राइट आंसर है बी उदय प्रकाश। छठा क्वेश्चन, इनमें से कौन सी रचना ओम प्रकाश वाल्मीकि की है? इसका राइट आंसर है सी जूठन। हँसते हुए मेरा अकेलापन के लेखक कौन है? इसका राइट आंसर है बी मलयज। आठवां क्वेश्चन है, एक लेख और एक पत्र के रचनाकार कौन है? इसका राइट आंसर भगत सिंह होगा, क्योंकि राजगुरु नहीं है, सुखदेव नहीं है, चंद्रशेखर आजाद भी नहीं है। ओ सदानीरा के लेखक कौन है? जगदीश चंद्र माथुर के। इसका राइट आंसर ए होगा, क्योंकि अज्ञेय रोज के लेखक हैं, बालकृष्ण भट्ट बातचीत के लेखक हैं और मलयज ओ सदा हँसते हुए मेरा सॉरी हँसते हुए मेरा अकेलापन के लेखक हैं मलयज। जे कृष्णमूर्ति की इनमें से कौन सी रचना है? शिक्षा। राइट आंसर है डी, क्योंकि बातचीत बालकृष्ण भट्ट की रचना है। संपूर्ण क्रांति संपूर्ण क्रांति जयप्रकाश नारायण की रचना है। रोज सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन की रचना है। सिपाही की माँ साहित्य के किस विधा की रचना है? एकांकी होगा इसका राइट आंसर। दोआबा किनकी रचना है? शमशेर बहादुर सिंह की। सिपाही की माँ के लेखक कौन है? इसका राइट आंसर होगा सी मोहन राकेश, क्योंकि ओम प्रकाश वाल्मीकि हँसते हुए मेरा अकेलापन के रचनाकार हैं, उदय प्रकाश तिरिछ के रचनाकार हैं और नामवर सिंह प्रकृति और समाज के रचनाकार हैं। चौदह नंबर क्वेश्चन है, तुमुल कोलाहल कलह में कैसी कविता है? इसका राइट आंसर है बी छायावादी। पंद्रह क्वेश्चन है, सिपाही की माँ शीर्षक एकांकी का सबसे सतक सशक्त पात्र कौन है? इसका राइट आंसर होगा ए बिस्नी।
सोलह नंबर क्वेश्चन है, चाँद का मुँह टेढ़ा है या किसकी रचना है? इसका राइट आंसर होगा मुक्तिबोध। चाँद का मुँह टेढ़ा है किसकी रचना है? मुक्तिबोध की। क्योंकि सुभद्रा कुमारी चौहान पुत्र वियोग की रचनाकार है, तुलसीदास का पद है और जयशंकर प्रसाद तुमुल कोलाह कलह के रचनाकार हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, पुत्र वियोग शीर्षक कविता के कवि हैं। इसका राइट आंसर होगा ए, सुभद्रा कुमारी चौहान। अठारह नंबर क्वेश्चन, प्रगीत और समाज शीर्षक निबंध के लेखक हैं। इसका राइट आंसर होगा बी, नामवर सिंह। रामधारी सिंह दिनकर रामधारी सिंह दिनकर अर्धनारीश्वर के रचनाकार है। बालकृष्ण भट्ट बातचीत के रचनाकार है। जे कृष्णमूर्ति शिक्षा के रचनाकार हैं। निम्नांकित में से किसी के लिए सुभद्रा कुमारी चौहान को हिंदी साहित्य सम्मेलन का सकसरिया पुरस्कार मिला? इसका राइट आंसर होगा बी, मुकुल। नामवर सिंह के गुरु कौन थे? इसका राइट आंसर होगा ए, हजारी प्रसाद द्विवेदी। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, लोग भूल गए किनकी रचना है? ये रघुवीर सहाय की रचना है। जयशंकर प्रसाद का महाकाव्य है कामायनी। नामवर सिंह किस पत्रिका के संपादक रहे हैं? आलोचना के। तुमुल कोलाहल कलह में शीर्षक कविता निम्नांकित में से किससे ली गई है? कामायनी से ली गई। इसका राइट आंसर सी होगा। किस कृति पर नामवर सिंह को उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? कविता के नए प्रतिमान पर। छब्बीस नंबर क्वेश्चन, अनुचर में उपसर्ग बताएँ। इसका राइट आंसर सी होगा, अनु। अधीश में कौन सा उपसर्ग है? इसका राइट आंसर सी होगा, अ। बहुत दान देने वाले को कहते हैं औघड़दानी। इसका राइट आंसर बी होगा। प्रत्युपकार का संधि विच्छेद कीजिए। इसका राइट आंसर होगा प्रति प्लस उपकार। तीस नंबर क्वेश्चन है, सुक्ति का सही संधि विच्छेद क्या है? इसका राइट आंसर होगा सु प्लस उक्ति, सुक्ति। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, जो शीघ्र प्रसन्न हो जाए उसे कहेंगे आशुतोष। धन्यवाद।